Hello dear students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ का मैथ सब्जेक्ट का वीडियो, ठीक है। तो ये मॉडल पेपर का क्वेश्चंस है आपके पास, ठीक है। तो ये जितने भी हम आपको बताएंगे सारे क्वेश्चंस इम्पॉर्टेंट हैं और आपके बोर्ड एग्ज़ाम में जो छत्तीसगढ़ 2024 का एग्ज़ाम होने वाला है क्लास टेंथ का, तो आपके बोर्ड पेपर में ये क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो आज के ये वीडियो हिंदी मीडियम के लिए है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप देख सकते हैं, काफ़ी क्वेश्चंस मैं इंग्लिश में भी सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा तो आपको भी समझ में आएगा, ठीक है। और अगर आपको सेपरेट इंग्लिश का वीडियो चाहिए तो वो भी आप लोगों के लिए अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो सबसे पहले अगर हम देखें, बात करें आपका जो मैथ सब्जेक्ट का सेट ए आज के वीडियो में हम देखेंगे और आने वाले समय में आपको सारे सेट अवेलेबल करा दिए जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपका जो क्वेश्चंस है बोर्ड पैटर्न के अकॉर्डिंग, ब्लू प्रिंट के अकॉर्डिंग जो प्रश्न आते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो है आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ पास सबसे पहले देखिए ये दिया हुआ है सही विकल्प के लिए x square minus sixty four का एक गुणनखंड है, ठीक है। तो ये देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पास ये जो एक्स स्क्वायर है ना, तो उसको तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे ही आप, और फिर सिक्सटी फोर को आपको क्या लिखना है, एट का स्क्वायर लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पास A square minus B square का फॉर्मूला लिखेंगे तो आपके पास क्या बनता है, एक्स माइनस एट और x plus x plus eight, ठीक है। ये आपके पास ये फॉर्मूला बनता है, ठीक है, राइट। तो ये आ गया एक्स माइनस एट और एक्स प्लस एट। तो इस प्रकार से अगर इसका आप आंसर देखेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक्स माइनस एट, ठीक है। अगला प्रश्न है sine square forty seven degree और कॉस स्क्वायर फोर्टी सेवन डिग्री। तो एक फॉर्मूला आपको मालूम होगा, sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जब थीटा के प्लेस पर अगर आपके पास कोई और डिजिट दिया हुआ है तो उसकी वैल्यू भी क्या होगी, वन ही होगी, है ना। तो ये आपके पास आ गया वन।
अब नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपके पास कि बिंदु माइनस फोर और से फाइव किस चतुर्थांश में है। तो इस क्वेश्चन का आंसर के लिए आप यहाँ अच्छे से एक बार देख लीजिए कि ये आपके पास फोर क्वाड्रेंट होते हैं, चार चतुर्थांश जिसको हम बोलते हैं, फोर क्वाड्रेंट, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड और फोर्थ, है ना। तो मैं आपको यहाँ से एक क्वेश्चन आता ही है, इसलिए इसको आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। तो पहले क्वाड्रेंट में प्लस पॉजिटिव होता है, ऑल पॉजिटिव हम जिसको बोल सकते हैं, ठीक है। और दूसरे वाले में क्या होता है, एक माइनस होता है और एक प्लस होता है, ओके। नेक्स्ट तीसरे वाले में माइनस, दोनों माइनस होते हैं, माइनस और माइनस। और चौथे वाले में एक पहला वाला यानी x की वैल्यू प्लस में होगा और y की वैल्यू होगी वो माइनस में, ठीक है, यानी प्लस और माइनस होता है। तो इस प्रकार से ये माइनस फोर और फाइव दिया हुआ है, यानी x का मान कितना है, माइनस फोर है, और y का मान जो है वो है आपके पास फाइव है, प्लस फाइव। तो देख लीजिए कि कौन से क्वाड्रेंट में होगा, सेकेंड क्वाड्रेंट मतलब द्वितीय चतुर्थांश में होगा ये, ठीक है। तो इसका option number B correct answer है। मैं सारी चीज़ें मैं आपको समझा के बता दे रहा हूँ। अगर आप एक सेट को अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो इसी के बेस पे आप दूसरा सेट भी आप आसानी से बना सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सावधि जमा खाता में ब्याज की गणना आधार पर तिमाही आधार पर की जाती है, तो वार्षिक ब्याज की दर ली जाएगी। तो याद रखिएगा तिमाही है तो दर, तो दर का क्या करेंगे इसमें, तिमाही मतलब चार से हम क्या करते हैं, एक तो भाग करते हैं और चार का गुणा करते हैं समय में, है ना। तो यहाँ पर दिया है तो वार्षिक ब्याज की दर ली जानी चाहिए, तो दर बोला गया है, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक चौथाई, है ना। तो यानी चार से भाग करते हैं तो आर जितना भी होगा आपके पास आर वो हम बटे चार कर देंगे, है ना, अपॉन में फोर, यानी ये रेट पूछा है। नेक्स्ट है समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएँ होती हैं, तो क्या होती हैं, याद रखिएगा समानुपातिक होती हैं, है ना। अगर मान लो ये आपके पास समरूप त्रिभुज है ए बी और सी, इसी प्रकार से एक और त्रिभुज है पी क्यू और आर, ठीक। तो इस प्रकार अगर दोनों त्रिभुज बराबर हैं, समरूप हैं, तो इसकी जो संगत भुजाएं हैं यानी ए बी बटे पी क्यू हो सकता है, ठीक है।
तो इसका यहाँ से क्या आंसर होगा आपके पास कि समानुपातिक होती हैं। अगला प्रश्न है, फिल इन द ब्लैंक्स है। तो एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन दिया हुआ है, अर्थमेटिक सीरीज है थ्री फाइव सेवन नाइन का सर्वांतर, तो डी पूछा गया है। तो डी का मतलब सेकेंड टर्म यानी फाइव में थ्री को हम माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, फाइव माइनस थ्री, ये आएगा टू आएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब अगला प्रश्न देखिए, किसी घन के पृष्ठीय विकर्णों की संख्या, है ना, कोई घन दिया हुआ है, ठीक है, कोई एक क्यूब, मतलब क्यूब किस प्रकार से दिया है, यानी एक क्यूब है, इस प्रकार से एक क्यूब बना हुआ है, ठीक है, और उसमें क्या पूछा गया है आपके पास, किसी घन के पृष्ठीय विकर्णों की संख्या, है ना। तो अगर एक विकर्ण, तो विकर्ण कितने हैं, विकर्णों की संख्या पूछा गया है। तो विकर्ण जनरली हमारे पास तो दो विकर्ण जो होंगे, तो इस प्रकार से आप यहाँ पर लिख सकते हैं किसी घन के पृष्ठीय विकर्णों की संख्या कितनी है, दो, ठीक है। अब नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपके पास कि रूट टू एक संख्या है, कैसी संख्या है वो आपको बताना है। रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, ये आप लिखेंगे इरेशनल नंबर बोलते हैं। वृत्त के बाह्य बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, कितनी, तो याद रखिएगा इसमें ऐसे कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, दो। जैसे कि मान लीजिए ये आपके पास एक वृत्त है, ठीक है, तो अब इसमें बोला गया कि बाह्य बिंदु से, तो बाह्य बिंदु कौन सा हो जाएगा, अब आपके पास ये वाली जो है ये बाह्य बिंदु हो गई, ठीक है। तो इस प्रकार से ये बाह्य बिंदु से हम कितनी रेखा खींच सकते हैं, दो, एक यहाँ पास और एक यहाँ पास, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आप ये देखें तो एक ये वाला और एक ये वाला, ये दोनों क्या हैं, एक स्पर्श रेखाएं हैं, ठीक है। तो दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, दो, ठीक है। अब अगला प्रश्न अगर हम देखें तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कहलाती है, यानी अगर मान लीजिए ये आपके पास वृत्त है तो वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा यानी इस केंद्र से होकर, ये जो बिल्कुल सेंटर पॉइंट से होकर जो एक रेखा होती है इधर, तो इसको हम क्या बोलते हैं, डायमीटर यानी व्यास बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, व्यास। तो सबसे बड़ी क्या होगी, जीवा व्यास कहलाती है। ओके, नेक्स्ट अब अगला प्रश्न देखिए आप, द्विघाती बहुपद के अधिकतम दो शून्यांक होते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है, तो बिल्कुल ये सही है, ट्रू है ये, ठीक। नेक्स्ट, वाई अक्ष की प्रवणता अपरिभाषित है ना, वाई अक्ष की जो प्रवणता है वो क्या है, अपरिभाषित होती है, तो बिल्कुल सही है ये, है ना। नेक्स्ट, रैखिक समीकरण निकाय के अद्वितीय हल, है ना, क्या बोला है, अद्वितीय हल होने के लिए आवश्यक प्रतिबंध, तो ये बिल्कुल सही है, है ना। फिर one minus cos theta one plus cos theta is equal to sine square theta होता है, बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि जो है one minus cos square theta is equal to sine square theta होता है, साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे आप कि बैंकों में खाता, जो बैंकों में खाता खोलने के लिए पैन का होना अनिवार्य है, है ना। तो इसमें पैन का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, है ना, पर्सनल अकाउंट नंबर होता है। फिर यहाँ पर ये क्या होगा, सत्य। अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न है आपके पास बहुपद, है ना, बहुपद पी एक्स, बहुपद पी एक्स बराबर दिया हुआ two x cube minus five x plus four है, तो पी टू की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको सॉल्व, तो इस प्रकार सबसे पहले हम यहाँ पास पी क्यू यानी जो बहुपद पॉलिनोमियल्स है उसको लिखेंगे। फिर पी टू निकालना है, यानी एक्स की जगह पे अपने को क्या करना है, टू लिखना है, है ना, टू लेकर चलना है। तो अब पी टू करेंगे, टू का क्यूब मतलब एट हो जाएगा, तो टू इंटू एट कितना आएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। फिर यहाँ पास फाइव एक्स है तो फाइव इंटू टू टेन हो जाएगा, और यहाँ पास प्लस फोर, तो sixteen plus four twenty, twenty में टेन को माइनस कर देंगे टेन आ जाएगा। अब इसके बाद जीरो निकालना है, तो एक्स की जगह पे क्या करेंगे, पी जीरो, तो यहाँ पास पी जीरो इक्वल टू क्या मिलेगा, टू एक्स क्यूब, मतलब यहाँ टू एक्स क्यूब मतलब जीरो कर दीजिए, फिर five into minus five into zero, तो यहाँ पास भी जीरो आ जाएगा, प्लस फोर बचेगा, ठीक है। पी जीरो की वैल्यू क्या मिलेगा, फोर। ओके, तो देख सकते हैं। नेक्स्ट है ट्वेल्व और सिक्स का तृतीय अनुपाती, तो थर्ड प्रोपोर्शन बोला है। तो इस प्रकार से आप देखिए, तो थर्ड प्रोपोर्शन को हम क्या, क्या करेंगे, एक्स ले लेंगे, फिर इसको प्रोपोर्शन में चेंज करेंगे ट्वेल्व रेशियो सिक्स, और फिर यहाँ पर प्रोपोर्शन सिक्स रेशियो सिक्स यानी समानुपात, तो इसको फिर बट्टे के रूप में लिखेंगे और यहाँ समानुपात के जगह पे इक्वल का साइन कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, राइट, और यहाँ पर फिर क्या बचेगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो यहाँ से आप मल्टीप्लाई करिए तो two x is equal to six आएगा, तो एक्स इक्वल टू आपके पास आ जाएगा six upon two, two three जा सिक्स, एक्स की वैल्यू क्या मिल गया, थ्री मिल गया आपको। ओके, अगला प्रश्न, बिंदु दिया हुआ है आपके पास जीरो जीरो यानी मूल बिंदु का निर्देशांक होता है, और टू थ्री से होकर जाने वाली रेखा की प्रवणता निकालना है। तो एक्स वन वाई वन का मान क्या है आपके पास, जीरो और जीरो, एक्स टू का मान टू है और वाई टू का मान थ्री है। तो इस प्रकार से प्रवणता का ये हो गया आपके पास ये फॉर्मूला, ठीक है। प्रवणता का ये वाला आप जो देख पा रहे हैं ये हो गया इसका फॉर्मूला, ठीक है।
अब इसके बाद तो इस प्रकार से ये आपके पास फॉर्मूला है। तो वाई टू की वैल्यू क्या है यहाँ पास, यहाँ पास थ्री है। और फिर इसके बाद नेक्स्ट है वाई वन की वैल्यू ज़ीरो और एक्स टू की वैल्यू टू और एक्स वन की वैल्यू ज़ीरो। तो यहाँ पास कितना आएगा, थ्री बाई टू आएगा इसका आंसर। ओके, नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए। प्रश्न है आपके पास, यहाँ क्वेश्चन है two cos sixty seven upon sine twenty three degree और tan forty degree upon cot fifty degree. Okay, तो ये यहाँ से अगर आप वैल्यू निकालते हो तो इसका देखिए सिंपल ट्रिक मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर जो भी नीचे वाली संख्या दी रहेगी ना उसी को आपको 90 में माइनस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पास क्या लिखेंगे, कॉस 90 माइनस ट्वेंटी थ्री और यहाँ पास 50 दिया हुआ है तो 90 माइनस फिफ्टी कर दीजिए, तो फॉर्मूला मिल जाएगा। क्योंकि कॉस 90 माइनस थीटा की वैल्यू होती है साइन थीटा, तो यहाँ थीटा के प्लेस पे 23 है इसलिए यहाँ पास आ जाएगा साइन 23 और नीचे एज यूजुअल सेम रहेगा। यहाँ पास भी tan ninety minus theta cot theta होता है तो इसलिए यहाँ पास आपको कॉट थीटा करना है। ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो टू प्लस वन आ जाएगा थ्री। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित आंकड़ों के माध्यिका ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये सबसे पहले इनको क्या करना है, आपको आरोही क्रम में लिखना है, यानी बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। सबसे पहले छोटी संख्या फिर उसके बाद बड़ी संख्या। तो इस प्रकार से सबको टोटल को प्लस, अगर टोटल नंबर कितने हैं तो ये देखिए आठ है, ये हो गया सम संख्या। तो सम संख्या के लिए माध्यिका निकालने के लिए ये फॉर्मूला है, ठीक है। अगर आपके पास हो सकता है अगर कोई सात आता है, एन बराबर सेवन आ जाता है ना, ये विषम संख्या। तो विषम संख्या को निकालने के लिए फॉर्मूला होता है M D is equal to N N by two plus one, N by two plus one water, ठीक है। तो ये इसका आंसर, मतलब ये फॉर्मूला है इसका। नेक्स्ट इसमें आगे ही देखते हैं इसको। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये सम संख्या के लिए यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो n की वैल्यू यहाँ एट है, तो यहाँ पास आ जाएगा आपके पास one by two, eight by two और प्लस टू फोर जा एट हो जाएगा, और यहाँ पास भी n by two plus one तो फोर प्लस वन फाइव है ना, पाँचवा पद आ जाएगा यहाँ पास। अब इसके बाद फिर क्या करेंगे, आप फोर्थ नंबर में देख लीजिए यहाँ से one two three four thirty two है, तो यहाँ पास thirty two plus thirty three लिखेंगे क्योंकि पाँचवें पद में थर्टी थ्री है, और दोनों को दो से डिवाइड कर देंगे है ना, प्लस करके, तो कितना आएगा थ्री टू फाइव और three three six, sixty five upon two आ गया। तो टू से अब डिवाइड करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर और टू फाइव जा टेन, तो ये थर्टी टू पॉइंट फाइव इसका आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट, अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए आप यहाँ पर, ठीक है, वर्ग समीकरण बनाइए जिसके मूल दिए हुए हैं आपके पास। तो मूल क्या है, एक माइनस फाइव दिया हुआ है और दूसरा दिया हुआ है माइनस इलेवन। तो अल्फ़ा की वैल्यू फाइव है और बीटा की वैल्यू माइनस इलेवन है। तो यहाँ से अगर देखेंगे आप तो इसमें एक फॉर्मूला होता है इक्वेशंस बनाने के लिए, x square minus alpha plus beta into x alpha into beta equal to zero, ये फॉर्मूला है। अल्फ़ा के प्लेस पे आपको क्या करना है, ये माइनस फाइव रखना है और बीटा के प्लेस पे क्या रखना है, माइनस इलेवन रखना है। ओके, तो यहाँ minus five plus minus eleven, तो माइनस इलेवन माइनस फाइव दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटीन आ जाएगा। और दोनों को मल्टीप्लाई करना है यहाँ पास अल्फ़ा इंटू बीटा, यानी eleven into five, eleven five ज़ा फिफ्टी फाइव आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, तो आपके पास इसका आंसर है x square plus sixteen x plus fifty five. Next, समांतर श्रेणी दिया हुआ है, इसका ग्यारहवां पद निकालना है, यानी ए की वैल्यू क्या है हंड्रेड, और डी निकालने के लिए सेकेंड में फर्स्ट को माइनस कर देंगे तो माइनस थर्टी आ जाएगा डी की वैल्यू, और एन क्या है इलेवन। तो ये फॉर्मूला हो गया आपके पास, ये वाला इसका फॉर्मूला है समांतर श्रेणी के एनवा पद के लिए। अब ए और एन और डी की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, ए की वैल्यू हंड्रेड है और यहाँ पर इलेवन में वन को माइनस करेंगे टेन आ जाएगा, और डी की वैल्यू माइनस थर्टी। ठीक है, तो यहाँ पर इसका अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है, थर्टी में टेन का मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड आ जाएगा माइनस में, और तो इसका माइनस करने पे माइनस टू हंड्रेड आएगा, यानी इलेवन टर्म क्या है माइनस टू हंड्रेड। अगला प्रश्न देखिए, एक बेलन के आधार की त्रिज्या दी हुई है, ठीक है, एक बेलन के आधार की त्रिज्या कितनी है चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई दस सेंटीमीटर है। बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है, ठीक है, तो एच बराबर टेन दिया हुआ है और त्रिज्या आर बराबर चौदह। अगर आपको अगर कोई क्वेश्चन में डाउट रहता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ पूछ लीजिएगा, और साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के हेल्प के लिए बनाई जा रही है। इससे पहले भी हमने आपके प्रैक्टिकल से संबंधित वीडियो बना रखी हैं, तो उसे भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, तो इसमें पूछा क्या गया क्वेश्चंस में कि वक्र पृष्ठ निकालना है, यानी कर्व सरफेस, तो इसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच। यदि जब तक आप फॉर्मूला याद नहीं करते हैं तब तक ये क्वेश्चंस आप नहीं बना पाएंगे, है ना, तो इसलिए सबसे पहले इसका फॉर्मूला याद रखिएगा। फिर इसके बाद देखिए टू पाई, पाई के प्लेस पे हम क्या रखते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर की वैल्यू गिवन है फोर्टीन और एच की वैल्यू हाइट गिवन है टेन। तो यहाँ से सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ये डिवाइड हो गया। ओके, यहाँ फिर से देख लीजिए, यहाँ सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर ट्वेंटी टू में टू का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, फोर्टी फोर आएगा। और इसके बाद फोर्टी फोर में टू का मल्टीप्लाई करेंगे एट्टी एट आएगा, एट्टी एट में टेन का मल्टीप्लाई करेंगे एट हंड्रेड एट्टी वर्ग सेंटीमीटर आएगा। अगला प्रश्न देखिए, सिद्ध कीजिए कि टू के प्लस सेवन, टू के प्लस सेवन एक विषम पूर्णांक संख्या है, जहाँ के एक पूर्णांक है। तो यहाँ पास अगर आप इसे देखें तो सबसे पहले टू के प्लस एक क्या है, विषम पूर्णांक है। तो इसके लिए two k plus seven is equal to उसको क्या लिख सकते हैं, इस प्रकार से लिख सकते हैं कि एट में अगर वन को माइनस करेंगे तो सेवन आ जाएगा। तो अब यहाँ से इन दोनों से हमको क्या करना है, टू को कॉमन करना है। तो यहाँ मिलेगा k plus four minus one. अब के प्लस फोर क्या है, एक इंटीजर्स नंबर, पूर्णांक संख्या है, है ना। अतः परिभाषा से अगर देखा जाए तो two k plus four minus one एक विषम पूर्णांक होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर क्या दिखा देंगे कि टू के प्लस जो है सेवन एक विषम पूर्णांक है। ठीक है, इसमें और ज़्यादा कुछ करना नहीं है। अब अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन है। एक्स और वाई में एक रिलेशन आपको बताना है जिसमें कि ताकि बिंदु एक्स और बिंदु बिंदु एक्स वाई और बिंदु सेवन वन और थ्री फाइव से समदूरस्थ हो। ठीक है, तो ये आप इसके लिए एक ऐसा ड्रॉ कर सकते हैं कि यहाँ पास एक बिंदु मिड पॉइंट पे है जो कि समदूरस्थ यानी P मान लीजिए, और यहाँ एक बिंदु A है और यहाँ एक बिंदु मान लीजिए B। ठीक है, तो पी ए बराबर पी बी, ये दोनों बराबर हैं एक दूसरे के। ठीक, तो P बिंदु का जो निर्देशांक है वो भी आपके पास दिया हुआ है। ये आप मान के चलिए आपके पास x और y है, यहाँ x और y P बिंदु का निर्देशांक है और A बिंदु का निर्देशांक कितना है, सेवन और वन, और नेक्स्ट है B बिंदु का निर्देशांक है थ्री और फाइव, थ्री और फाइव ऐसा मान के चलते हैं। तो अब समदूरस्थ है मतलब पी ए बराबर पी बी हो जाएगा। ठीक है, तो दूरी का सूत्र यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डिस्टेंस फॉर्मूले से आ जाएगा। एक्स टू की वैल्यू क्या होगी आपके पास सेवन, और एक्स वन की वैल्यू यहाँ पास पी ए के लिए निकालेंगे तो एक्स वन की वैल्यू एक्स हो जाएगा, और उसी प्रकार से वन माइनस वाई है ना, वाई टू वैल्यू वन और वाई वन की वैल्यू वाई, तो वन माइनस वाई स्क्वायर होगा। और फिर पी बी जब निकालते हैं आप तो पी बी के लिए भी एज यूजुअल सेम इसी पैटर्न का यूज़ करेंगे। फिर दोनों पक्षों के यहाँ पास क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे तो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। फिर सेवन माइनस एक्स और वन माइनस वाई स्क्वायर और three minus x square plus five minus y square होगा।
तो इस प्रकार से यहाँ पास अगर देख लीजिए तो अब इसका ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ पास डिटेल कर देंगे तो आपके पास सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर और सेवन टू जो फोर्टीन एक्स आएगा और फिर वन माइनस वाई स्क्वायर को भी इसी प्रकार से करना है तो one plus y square minus two y आ जाएगा। ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला है है ना। क्या होता है इसका formula, a square minus two a b plus b square. तो इसी प्रकार से आपको राइट साइड के लिए भी करना है। अब सारे के सारे यहाँ पास क्या करना है आपको कि एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर को इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो x square minus x square zero आ जाएगा और माइनस फोर्टीन एक्स और यहाँ प्लस फोर्टीन एक्स तो एट आएगा आपके पास। तो इस प्रकार से अगर आप सभी को टर्म को ट्रांसफ़र करके एक इक्वेशन लास्ट में जो बनाएंगे वो आपके पास क्या आएगा वो देख सकते हैं, वो आपके पास इक्वेशन बनता है यहाँ पास देख लीजिए कि eight x minus eight x plus eight y plus sixteen. तो एट को भी हम यहाँ पास कॉमन करते हैं तो ये स्टेप में कैसे करेंगे, एट को कॉमन कर लेंगे माइनस एट को, ओके, और इंटू एक्स प्लस वाई और प्लस यहाँ पास माइनस कर देंगे हम, क्योंकि माइनस था तो यहाँ यहाँ माइनस था तो यहाँ प्लस हो जाएगा। ये यहाँ पास आपको क्या करना है प्लस, यहाँ एट माइनस एट को कॉमन करिए तो यहाँ x प्लस हो जाएगा और y जो पहले प्लस था वो होगा माइनस, और यहाँ पास आपको माइनस करना है। नेक्स्ट फिर प्लस सिक्सटीन है तो यहाँ भी minus two is equal to zero. अब इसके बाद इस माइनस एट को यहाँ जीरो के अपॉन में लाएंगे तो जीरो हो जाएगा और आपके पास एक इक्वेशन बनेगा x minus y minus two is equal to zero, ये इक्वेशन बनेगा, ये आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट अब अगला प्रश्न देखिए कि ये ग्राफ को प्लॉट करना है यहाँ पास, है ना। तो इस प्रकार से अगर ये ग्राफ देखें तो फूलमती ने अपने घर के लिए चार किलोग्राम चावल खरीदा, उसके यहाँ रोज़ 500 ग्राम चावल पकता है। उसके घर प्रत्येक दिन बचे हुए चावल के लिए आलेख बनाइए एवं आलेख देखकर बताइए कि चावल कब खत्म होगा, है ना। ठीक है, तो इस प्रकार से ये पूरा डाटा दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पास पहले दिन का, दूसरे दिन का, इसी प्रकार से पाँचवें दिन तक का पूरा ये डाटा दिया हुआ है। ठीक है, तो इसमें आपको ग्राफ प्लॉट करके बना बताना है। तो इस प्रकार से आप क्या करेंगे, ग्राफ बनाएंगे, है ना।
एक अक्ष मतलब एक साइड आपको क्या लिखना है, ये दिनों की संख्या और एक चावल की मात्रा लिखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको पहले दिन के लिए चावल कितना लग रहा, दूसरे दिन के लिए कितना लग रहा ना, तीसरे दिन के लिए कितना लग रहा, उसे आपको इस ग्राफ के माध्यम से बताना है। और ये पैमाना आप लिखना न भूलें क्योंकि नंबर कट जाएंगे, तो इसलिए लास्ट में, लास्ट के, लास्ट में क्या करना है, ग्राफ के अपर राइट अपर कॉर्नर पे आपको एक्स अक्ष और वाई अक्ष का पैमाना लिखना है, कितने सेंटीमीटर नाप रहे हो या फिर मीटर में, सेंटीमीटर में ही आपको लेना है जनरली। अब अगले प्रश्न में दिया हुआ है कि पाइथागोरस थ्योरम है ना, पाइथागोरस प्रमेय क्या है, इसे आपको सिद्ध करना है, राइट। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं। और अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं बनेगा तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमें बता दीजिएगा, इसके लिए हम अलग से वीडियो अपडेट कर देंगे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट ये चार नंबर में आता है आपके क्वेश्चंस। फिर इसके बाद अगला प्रश्न मिलेगा, यहाँ से अगर आप देखें कि एक शंक्वाकार तंबू की ऊंचाई पाँच मीटर है, पाँच मीटर तथा आधार की त्रिज्या बारह मीटर है, तो उनके तिर्यक ऊंचाई तथा तंबू को बनाने वाले, बनाने में लगने वाले तिरपाल की लागत मूल्य आपको बताना है, जबकि यदि उसका मूल्य सत्तर रुपये प्रति वर्ग मीटर है। तो इसे आप देखकर इधर बनाइएगा। जो जो क्वेश्चंस अगर नहीं आते हैं वीडियो के कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर आप डाल सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको पूरा डिटेल्स में मिल जाएगा। अब अगला प्रश्न देखिए, ये इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है, कि दो सेंटीमीटर वाली चौंसठ गोलियों को पिघलाकर एक बड़ा गोला बनाया जाता है, बड़े गोले की त्रिज्या रेडियस निकालनी है, और ये प्रश्न भी इम्पोर्टेंट है आपका। नेक्स्ट है, अब निम्न सारणिक से बहुलक निकालना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। इस प्रकार का प्रश्न जरूर आएगा माध्यिका या फिर बहुलक निकालने के लिए। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो आवृत्ति है वह उसका क्या होता है, बहुलक होता है, तो ये अट्ठाईस आ गया है ना। इससे पहले वाला एफ जीरो का मान होता है और ये एफ वन का मान और इसके बाद वाला एफ टू का मान होता है, ठीक है। तो आप सबसे अधिक जो आवृत्ति है उसी को लेकर चलेंगे तो एल की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी, ओके। तो इस प्रकार से यहाँ पास इसकी जो वैल्यू मिलेगी, तो अब फॉर्मूला यूज़ करेंगे आप। तो फॉर्मूला यूज़ करने के लिए फिर आपके पास जो फॉर्मूला है L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero और minus F two into H, ये फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में इस वैल्यू को क्या करेंगे, पुट करेंगे, ठीक है। तो जब पुट करने के बाद जो भी आपके पास आंसर आएगा, यानी यहाँ एट ट्वेंटी एट में सेवनटीन को माइनस करेंगे इलेवन आएगा, ट्वेंटी एट में टू का मल्टीप्लाई करने पे फिफ्टी सिक्स आएगा, सेवनटीन और ट्वेंटी थ्री को प्लस कर देंगे, ठीक है, तो माइनस में ही आएगा, उन दोनों को माइनस करेंगे, देखिए देखिए कितना आएगा, सेवन थ्री टेन और टू वन थ्री, ठीक है, कितना आएगा फोर फोर्टी, राइट। फिफ्टी सिक्स में फोर्टी को माइनस करेंगे सिक्सटीन आएगा, और फिर इलेवन इंटू टेन, उसके बाद फिर डिवाइड कर देना है, तो डिवाइड करेंगे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट एट, ये आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार से अगला प्रश्न है, सारणी में समांतर माध्य निकालना है, तो समांतर माध्य निकालने के लिए भी फॉर्मूला है ना, पहले इसे आप लिखेंगे, फिर इसके बाद समांतर माध्य निकालने के लिए देख सकते हैं आप यहाँ से एफ और एक्स, ठीक है, तो ये तो ये दोनों दिया रहेगा, और एक्स क्या करना है, इन दोनों के बीच का मध्य बिंदु दो से भाग कर देना, मतलब पैंतालीस और पचपन को अगर प्लस करते हैं तो फाइव फाइव टेन और five four nine one ten कितना आ जाएगा आपके पास, हंड्रेड आएगा। हंड्रेड को टू से अगर डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा, फिफ्टी आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पास ये मध्य मान जो आपके पास दिया हुआ है इसे आप निकाल सकते हैं इसी प्रकार से। फिर इसके बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एफ एक्स आएगा, ये टोटल और इस टोटल से डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा आपका आंसर। अब इसके बाद अगला प्रश्न अगर आप देखें तो ये मिलेगा वित्तीय वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में राजेश की कुल वार्षिक आय कितना है, पाँच लाख पच्चीस हज़ार रुपये, मतलब ये आयकर वाले से मिलेगा, तो आप इसे अच्छे से देख सकते हैं और आप इसे बनाएंगे, ठीक है। अगर नहीं बनेगा, क्वेश्चन डाउट रहेगा तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं। नेक्स्ट जो इसके आगे का वीडियो होगा पूरे डिटेल के साथ आपको बता दिया जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के हेल्प के लिए बनाई जा रही है कि आप कम समय में बहुत अच्छे से आप अपने बोर्ड की तैयारी कैसे कर सकते हैं उसके बारे में आपको बताया जा रहा है, और कम समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा मैथ में स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, ये सोलहवें नंबर का प्रश्न है, इसे आप देखेंगे पाँच नंबर का ही है ये प्रश्न, जिसमें कि रचना सहित आपको उसको पूरा डिटेल करना है होता है। और इसके बाद अगला प्रश्न आपको मिल जाएगा, ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड रहेगा क्वेश्चंस, देख सकते हैं। तो ये लास्ट क्वेश्चंस है आपके पास। ओके स्टूडेंट्स, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good luck.